हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं आपको aralia ka plant dikha rahi hun. Aralia एक ornamental plant है। आज हम aralia के plant की पूरी जानकारी जानेंगे कि aralia ka plant कितने का मिलता है, इसकी Repotting कैसे करें, इसकी मिट्टी कैसे तैयार करें, कौन सा इसको Fertilizer दें, आउटडोर रखें या इंडोर, ये सारी बातें हम करेंगे। चलिए दोस्तों, जानते हैं aralia plant के बारे में। मैं शांति जोशी Shyama gardening में आपका स्वागत करती हूँ। आज जो प्लांट मैं आपको दिखाने जा रही हूँ ये aralia ka plant है। इसकी कई वैरायटियाँ होती हैं। ये वेरीगेटेड ड्वार्फ वैरायटी है और ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देता है। ये एक permanent plant है। इसे मैं नर्सरी से हंड्रेड रुपीज़ का लेके आई। ये एटी रुपीज़ से लेकर वन हंड्रेड तक की कॉस्ट में मिलता है और ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देता है। इसे कटिंग से लगाना बहुत ही आसान है। आप कटिंग से इसके कई प्लांट बना सकते हैं। Aralia ka plant जब हम लेके आएँ तो इसके लिए वेल्डन मिट्टी तैयार करें जिसमें चालीस परसेंट गार्डन soil, तीस परसेंट सैंड और तीस परसेंट कंपोस्ट मिलाकर मिट्टी तैयार करें। मिट्टी को हल्का करने के लिए हम इसमें धान की भूसी या कोकोपीट मिला सकते हैं। धान की भूसी ज़रा सस्ती पड़ती है तो आप इसे इसमें मिला सकते हैं। मैं हमेशा मिट्टी में धान की भूसी का इस्तेमाल करती हूँ। फंगिसाइड के रूप में मैं पौधों में मिलाती हूँ नीम की खली, और जिससे पौधे काफ़ी स्वस्थ रहते हैं। देखिए कितना खूबसूरत है ये पौधा। इस ढंग से हम मिट्टी तैयार करें। Aralia का जो plant होता है ये ऐसी जगह पर आप इसे रखें जहाँ पर इसे हल्की धूप भी मिले और छांव भी मिले। ज़्यादा धूप की इसको आवश्यकता नहीं है, परंतु ये एक इंडोर प्लांट भी नहीं है। इंडोर भी आप इसे नहीं रख सकते। ऐसी जगह पर रखें जहाँ पर इसे धूप की गर्माहट पूरी मिले और इसे ब्राइट लाइट मिले। अंधेरे में ये plant पत्तियाँ गिरा देगा और इतना खूबसूरत नहीं होगा। जहाँ तक पानी की बात करें, पानी भी इस plant को चाहिए, परंतु ओवर वाटरिंग किसी भी plant के लिए हानिकारक है। ओवर वाटरिंग से सारे plant ख़राब हो जाते हैं, तो पानी ज़्यादा ना दें। चेक करने के बाद ही इसे पानी दें। मॉइस्चर बना के रखें। तो हम जो धान की भूसी इसमें मिला रहे हैं उससे मॉइस्चर बना रहता है। आप कोकोपीट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
देखिए, जब मैंने इसे लगाया था तो ये थोड़ा सा छोटा सा था जब मैं लेके आई थी, अब काफ़ी बड़ा हो गया है। मैंने इसे पॉलीथीन में ही रहने दिया और अब मैं इसे रिपोर्ट कर रही हूँ। मुझे काफ़ी दिन हो गए हैं इसे लाए हुए। तो आज मैं इसकी मिट्टी तैयार करते हुए भी आप लोगों को दिखाऊंगी कि इसकी मिट्टी मैं कैसे तैयार करती हूँ। दोस्तों, मैं सारी मिट्टी एक साथ ही तैयार कर लेती हूँ, तो आज भी मैं बहुत मिट्टी तैयार कर रही हूँ। ये देखिए, मैंने मिट्टी और गोबर की खाद ले ली है और इसमें देखिए इतनी सारी मैं पूरा एक बैग धान की भूसी मिला रही हूँ और सारी मिट्टी मैं एक साथ ही तैयार कर लेती हूँ। देखिए, पहले मैंने मिट्टी, फिर गोबर और फिर अब धान की भूसी, एक हिस्सा धान की भूसी ली है। अब मैं मिलाऊंगी इसमें फंगिसाइड के रूप में नीम की खली। नीम की खली भी देखिए मैंने पूरा एक ये ले लिया है, इतनी ज़्यादा मैंने नीम की खली ली है, तो मिट्टी भी मेरी काफ़ी है, तो इसमें नीम की खली भी इतनी ज़्यादा मैं मिला रही हूँ। देखिए, ये नीम की खली है और ये पौधों के लिए काफ़ी अच्छी रहती है, ये टॉनिक का काम करती है पौधों के लिए। तो इस ढंग से मैंने मिट्टी तैयार की है और ऐसे ही गमले में भर लिए है सारे गमलों में और पौधे लगाते रहती हूँ। ये देखिए, जो जब हम aralia ka plant लेके आए तो इसमें जो मेन जो पौधा लगा रहता है उसमें नर्सरी वाले ही साइड से इसमें एक्स्ट्रा मिट्टी डाल देते हैं। जो एक्स्ट्रा मिट्टी होती है उसको हम सारी निकाल देंगे, किनारे की सारी मिट्टी निकाल देंगे। तो मैंने ये सारी धीरे-धीरे निकाल दी है। अब बीच में जो मेन मिट्टी थी बस वो बची है, तो ये थोड़ा सा गड्ढा करके और हम लगा देंगे। ड्रेनेज का विशेष ध्यान रखें, पानी एकदम अगर मिट्टी वेल्डन है और पानी डालते ही बाहर निकल जाए। अब मैं इसमें डालूंगी पानी। इस ढंग से हम aralia के plant को लगाएंगे और ऐसी जगह पर रखेंगे जहां इसे थोड़ी सी धूप भी मिलते रहे, गर्माहट मिलते रहे और इसे छांव भी मिले। गर्मियों के दिनों में डायरेक्ट सनलाइट में इस पौधे को नहीं रखेंगे, नहीं तो पौधा खराब हो जाएगा और ये झुलस जाएगा। इसकी वेरीगेटेड पत्तियां होने के कारण ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देता है। इस ढंग से हम aralia के plant को लगाएंगे। अगर आप इसकी कटिंग से प्लांट बनाना चाहें तो इसकी कटिंग भी लग जाती है। कटिंग से आप इसके प्लांट बना सकते हैं, बहुत आसानी से इसकी कटिंग लग जाती है। ये देखिए, एकदम ये झाड़ीनुमा सा हो जाता है, हाइट इसकी ज़्यादा नहीं जाती है, थोड़ा सा और बढ़ेगा ये और परंतु ये फैल जाएगा, बहुत ज़्यादा अच्छा लग दिखाई देता है, गोल आकार अपना भी ले लेता है, जिससे इसकी खूबसूरती और ज़्यादा बढ़ जाती है।
बहुत सुंदर दिखाई देता है वेरीगेटेड पत्तियों के कारण। इसकी एक ग्रीन वाली पत्ती वाला भी ये आता है, वो भी बहुत सुंदर दिखाई देता है। वो थोड़ा हाइट में हो जाता है और ये एकदम गोल सा बन जाता है, तो ये बहुत सुंदर दिखाई देता है। इस ढंग से आप aralia के plant को लगा सकते हैं और ऐसे खूबसूरत plant भी आपने लगाने चाहिए जिससे गार्डन की खूबसूरती और ज़्यादा बढ़ जाती है। बीच में ऐसे वेरीगेटेड पत्तियों वाले plant रहेंगे तो गार्डन बहुत सुंदर दिखाई देता है। देखिए, thank you दोस्तों।